Hello everyone, myself Dr. Bharat Singh Meena from Government College Kota. आज हम एसिड एंड बेस के जो अंतर्गत पढ़ेंगे वो हमारा टॉपिक रहेगा टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट्स। Then हम डिस्कस करेंगे लुईस की कंसेप्ट पर। आइए सबसे पहले हम टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट पर डिस्कस करते हैं। प्रोटॉन देने या ग्रहण करने की प्रवृत्ति के आधार पर सॉल्वेंट को चार टाइप्स में डिवाइड किया गया है और वो चार टाइप्स इस प्रकार से हैं। पहला टाइप्स है प्रोटॉन दाता, या हम उसे दूसरे नाम से भी कह सकते हैं अम्लीय विलायक, जिसे हम कहते हैं प्रोटोजेनिक और एसिडिक सॉल्वेंट। इस कैटेगरी में जो आपके सॉल्वेंट हैं वो हैं एच एफ और एच टू एस ओ फोर आदि इसी कैटेगरी के सॉल्वेंट हैं। इस कैटेगरी के सॉल्वेंट क्या करते हैं, ये प्रोटॉन देने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं और इससे क्या होता है कि इनमें जो पदार्थों के जो बेसिक कैरेक्टर हैं वो बढ़ जाते हैं। अब आप देखिए जो एच एन ओ थ्री है, जिसे हम नाइट्रिक अम्ल के नाम से जानते हैं, जल में एक प्रबल एसिड है और एच एफ अथवा एच टू एस ओ फोर में प्रोटॉन ग्रहण करके क्षार की भांति व्यवहार करता है, क्योंकि ये दोनों अलग सॉल्वेंट है एच एफ और H two S O four. तो यहाँ पर ये जो एच एन ओ थ्री है वो प्रोटॉन ग्रहण करेगा और किसकी भांति व्यवहार करेगा, क्षार की भांति व्यवहार करेगा। देखिए एच एन ओ थ्री और एच एफ, तो यहाँ पर इसने प्रोटॉन ग्रहण कर लिया है H two N O three plus, तो ये क्या बन गया है आपका क्षार और ये एफ माइनस। इसी प्रकार से अगर H two S O four के साथ इसकी रिएक्शन देखें तो आप देखेंगे यहाँ भी ये H two S O four से एक एच प्लस एक्सेप्ट कर रहा है, प्रोटॉन एक्सेप्ट कर रहा है, तो यहाँ पर H two S O three बन गया और एच एस ओ फोर के रूप में रिमेनिंग पार्ट बच गया है। तो यहाँ भी ये क्षार की भांति व्यवहार कर रहा है। अब आप देखें जो सेकंड आपका टाइप्स है सॉल्वेंट का, वो वो टाइप है प्रोटॉन ग्राही, मतलब इसके ठीक विपरीत। पहला वाला था प्रोटॉन दाता, इनको अपन याद करने के तरीके से भी देखें तो पहला टाइप है प्रोटॉन दाता, जो दाता है वो अम्लीय विलायक कहलाएगा। दूसरा है प्रोटॉन ग्राही, उसके बिल्कुल विपरीत, और जो ग्राही है वो क्षारीय विलायक कहलाएगा। इसे हम प्रोटोफेरिक और बेसिक सॉल्वेंट के नाम से भी जानते हैं। और इस कैटेगरी में जो आपके सॉल्वेंट रखे गए हैं उनमें आता है सबसे पहला है द्रव अमोनिया एन एच थ्री, फिर है आपकी प्रीडीन आदि इसी ग्रुप के सॉल्वेंट हैं। और ये क्या करते हैं, ये प्रोटॉन को ग्रहण करने की नेचर होती है इनमें।
और ये प्रोटॉन को ग्रहण करने की नेचर के कारण जो पदार्थ की जो स्ट्रेंथ है वो कौन सी स्ट्रेंथ बढ़ेगी, एसिडिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। और आपने देखा होगा कि एसिटिक अम्ल जो कि जलीय विलयन में एक दुर्बल अम्ल है और द्रव अमोनिया में वो कैसा हो जाता है, एक प्रबल अम्ल की भांति व्यवहार करता है, वो इसी का कारण है, प्रोटॉन ग्रहण करने के कारण ही उसकी जो एसिडिक नेचर है वो वीक एसिड से स्ट्रॉन्ग एसिड में कन्वर्ट हो जाती है। अब आपका जो थर्ड टाइप आता है सॉल्वेंट का, उस कैटेगरी का है, वो दोनों कैटेगरी का है जो अभी अपने फर्स्ट और सेकंड कैटेगरी पढ़ी थी, जिसको हम प्रोटोजेनिक और प्रोटोफिलिक के नाम से जानते हैं, उन दोनों के दोनों के ही उसमें गुण पाए जाते हैं, वो प्रोटॉन देने और ग्रहण करने की कैटेगरी ये सॉल्वेंट रखते हैं। इनको हम कहते हैं एम्फीप्रोटिक या एम्फोटेरिक सॉल्वेंट्स के नाम से भी जानते हैं। इस कैटेगरी में या इस ग्रुप में जो सॉल्वेंट आते हैं वो हैं आपके एच टू ओ, ये भी आपका उभय प्रोटिक या उभयधर्मी सॉल्वेंट है, और एसिटिक एसिड, ये भी आपका उभयधर्मी सॉल्वेंट कैटेगरी में आता है। इस कैटेगरी के सॉल्वेंट क्या करते हैं, प्रोटॉन देने ग्रहण करने दोनों प्रकार की नेचर रखते हैं, और प्रबल अम्ल की प्रेजेंस में ये प्रोटॉन ग्रहण करके क्षार की भांति व्यवहार करेंगे। और इसके विपरीत अगर आप देखें, अगर प्रबल क्षार की उपस्थिति में ये प्रोटॉन क्या करेंगे, अम्ल की भांति व्यवहार करने लगते हैं। अब आप देखें HCl की प्रेजेंस में जल और एसिटिक अम्ल एक क्षार की भांति व्यवहार करते हैं, जबकि इसके विपरीत देखें अमोनिया की प्रेजेंस में इनका व्यवहार अम्लीय हो जाता है। देखें HCl है एसिटिक अम्ल की प्रेजेंस में, और ये HCl किसकी भांति व्यवहार कर रहा है, एक क्षार की भांति व्यवहार कर रहा है। और यहाँ देखें जब अमोनिया है तो इसका जो व्यवहार है वो किस प्रकार से बदल गया है, वो अम्लीय हो गया है। तो इस प्रकार से आपने देखा सॉल्वेंट की प्रेजेंस और सॉल्वेंट की उपस्थिति निश्चित रूप से उसकी अम्लीय और क्षार क्षारीय पदार्थ की नेचर को वेरी करवाती है। लास्ट आपका जो सॉल्वेंट का टाइप है वो है एग्रोटिक या एप्रोटोनीय विलायक, जिसे एप्रोटिक और नॉन प्रोटिक सॉल्वेंट भी कहते हैं। और इस कैटेगरी में जो आते हैं वो है आपका द्रव सल्फर डाइऑक्साइड, जिसे द्रव SO2 के नाम से भी जानते हैं, और दूसरा है N2O4 आदि इसी ग्रुप के सॉल्वेंट हैं। ये सॉल्वेंट क्या करते हैं, बिल्कुल उभयधर्मी के विपरीत समझ लीजिए, ना तो ये प्रोटॉन ग्रहण करेंगे और ना ही ये प्रोटॉन देंगे। जबकि उभयधर्मी में क्या हो, हो रहा था, प्रोटॉन ग्रहण भी कर रहे थे और दे भी सकते थे। लेकिन याद करने की दृष्टि से आप कैसे याद रखेंगे, उभय प्रोटिक और एग्रोटिक में बेसिक अंतर यह है कि एग्रोटिक ना तो ग्रहण करेंगे प्रोटॉन को ना ही देंगे।
और जब प्रोटॉन ना देंगे ना ग्रहण करेंगे तो इससे इनकी अम्लों और क्षारों की जो प्रबलता है उसमें कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ेगा। जब प्रोटॉन लेने देने से ही तो सब इफेक्ट पड़ते हैं। तो आप देखिए, आपने टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट में चारों टाइप्स को एक बार मैं पुनः ब्रीफ कर देता हूँ। प्रोटॉन दाता, प्रोटॉन ग्राही, उभय प्रोटिक और एप्रोटिक। इन चारों सॉल्वेंट्स के डिफरेंट उदाहरण, डिफरेंट रिएक्शंस के माध्यम से समझने का प्रयास किया। अब हम जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा है वो है लुईस की कॉन्सेप्ट, लुईस की संकल्पना। लुईस की संकल्पना क्या है एसिड और बेसों के लिए? लुईस ने अम्ल और क्षारों की जो कॉन्सेप्ट दी उसका जो उनका बेसिक आधार था वो था इलेक्ट्रॉन। और उन्होंने अपने सिद्धांत में ये बताया कि जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन युग्म को त्याग सके, ध्यान दीजिए लुईस की कॉन्सेप्ट में स्पेशली जो बेस रख आधार रखा गया वो इलेक्ट्रॉन रखा गया है, और इलेक्ट्रॉन रखा गया तो उन्होंने उसी के आधार पर अम्ल और क्षार की डेफिनेशन दी है। आप देखें कि जो पदार्थ इलेक्ट्रॉन युग्म यानी कि इलेक्ट्रॉन पेयर को त्याग सकें वो क्षार, और जो इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण कर सकें वो अम्ल कहलाएँगे अकॉर्डिंग टू लुईस। अब आप देखें एन एच थ्री एक क्षार है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप एन एच थ्री में देखेंगे कि जो नाइट्रोजन एन एच थ्री के अणु में देखेंगे जो नाइट्रोजन परमाणु है उस पर आपने देखा होगा एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म होता है, और इस एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म को प्रोटॉन अथवा अन्य किसी इलेक्ट्रॉन ग्राही परमाणु को दे सकता है। इसी प्रकार से आप एच सी एल एक अम्ल है, क्योंकि इसका प्रोटॉन जल, अमोनिया अणु या अन्य किसी इलेक्ट्रॉन दाता से ग्रहण इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर सकता है एच सी एल का। और इसी प्रकार से बी एफ थ्री भी इसी कारण अम्ल है, क्योंकि बी एफ थ्री अणु में बोरोन परमाणु का अष्टक अपूर्ण होता है और इस कारण एन एच थ्री से एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर लेता है। इस लुईस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग एक उपसहसंयोजक बंध का बनना ही उदासीनीकरण की क्रिया है अकॉर्डिंग टू लुईस कॉन्सेप्ट। आप देखें ये आपका एन एच थ्री लुईस क्षार है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन दाता है, ये इलेक्ट्रॉन देगा, और ये लुईस अम्ल है, कौन? बी एफ थ्री, क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लेगा बोरोन का अष्टक पूर्ण करने के लिए। अब आप देखिए एन एच थ्री के एन से जो एक युग्म था इलेक्ट्रॉन का वो किधर की तरफ जा रहा है? बी एफ थ्री के बी की तरफ, और ये कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बन रहा है, इसीलिए इसको क्या कह रहा है वो उदासीनीकरण की क्रिया हो रही है और उपसहसंयोजक बंध बन रहा है। इसी प्रकार से अन्य उदाहरण भी लुईस क्षारों के हैं, जिसमें अमोनिया, एमीन, जल, अल्कोहल आदि ये सारे के सारे लुईस क्षारों के एग्जाम्पल हैं और ये अभिक्रियाओं में इलेक्ट्रॉन युग्म का दान करते हैं। इसी प्रकार से अगर लुईस बेस की बात करें तो बी एफ थ्री है, A L C L three है, F E C L three है आदि ये लुईस अम्लों के एग्जाम्पल हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण कर सकते हैं। अब आप देखें लुईस की जो कॉन्सेप्ट है उसके अकॉर्डिंग डिफरेंट एसिड बेस और उनसे जो एसिड बेस है लुईस, उनसे बने जो प्रोडक्ट हैं उनकी अगर टेबल देखें तो आप देखिए ये लुईस अम्ल और ये इधर सेकंड में लुईस क्षार है और इन दोनों की रिएक्शन से जो बन रहा है उदासीनीकरण उत्पाद वो आपको यहाँ दिखाया गया है। जैसे एच सी एल का उदाहरण लें, एच सी एल आपका लुईस अम्ल है, एच टू ओ लुईस क्षार है, दोनों रिएक्शन करेंगे तो hydronium H three O plus plus C L minus बन रहा है। इसी प्रकार से ये टेबल में डिफरेंट डिफरेंट आपके लुईस अम्ल और लुईस क्षार दिए हुए हैं, जिनके रिएक्शन से उदासीनीकरण उत्पाद भी आपको इस टेबल में दिखाए गए हैं। अब हम बात करते हैं लुईस अम्लों का वर्गीकरण, classification of Lewis acids. Classification of Lewis acids में अगर आप देखें तो यहाँ पर आप देखेंगे जिस पदार्थ के अणु में एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्राही परमाणु हो वो तो क्या, वो क्या किसकी भांति व्यवहार करेगा, लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेगा। और इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करने के लिए उस परमाणु के पास क्या होना आवश्यक है, एक रिक्त कक्षक होना आवश्यक है। और इस रिक्त कक्षक की नेचर के बिहाफ पर हम लुईस एसिड्स का क्लासिफिकेशन करते हैं। उसमें देखिए पहला है अपूर्ण अष्टक वाले इलेक्ट्रॉन न्यून यौगिक, जिसे कहें electron deficient compounds with incomplete octet. तो इसमें आते हैं आपका बोरॉन है, एल्यूमिनियम है। इन तत्वों के यौगिकों में जो आउटर सेल है उसका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है और इसके जो वैकेंट पी ऑर्बिटल है वो अवेलेबल रहते हैं। इससे क्या होता है कि ये लुईस क्षारों से इनके कक्षकों में इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण करके क्या कौन सी रिएक्शन संपन्न करेंगे, कंप्लीट करेंगे, एसिड बेस रिएक्शंस कंप्लीट करते हैं। देखिए ये एन एच थ्री आपका लुईस क्षार है, ये बी एफ थ्री आपका लुईस अम्ल है। तो इनकी एन एच थ्री और बी एफ थ्री के मध्य इस प्रकार की कोऑर्डिनेशन बॉन्ड के द्वारा उदासीनीकरण उत्पाद बन रहा है। और इसी प्रकार से आप देखें ये लुईस क्षार दिखाई दे रहा है और ये आपको A L C L three है और इस प्रकार से ये नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन युग्म प्रेजेंट है, ये एल्यूमिनियम को डोनेट कर रहा है, तो ये भी एक उदासीनीकरण उत्पाद बन रहा है। सेकंड जो टाइप है वो है आपका रिक्त डी कक्षक वाले यौगिक।
कुछ यौगिकों के जो केंद्रीय एटम हैं के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल रहते हैं, जिनमें ये इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण कर सकते हैं। उदाहरण के तौर पर आप देखें S F S F six है, एस सी एफ फोर है, S N C L four है आदि इसी ग्रुप के एग्जाम्पल हैं जिसमें रिक्त डी कक्षक होता है। जैसे S N C L four है, सी एल माइनस से रिएक्शन करेगा, S N C L six two minus बन जाएगा। थर्ड जो टाइप है उसको ले सकते हैं हम क्लासिफिकेशन में कैटायंस, हाइड्रोजन और, और जो मेटल्स हैं इलेक्ट्रॉन खोकर क्या बनाती हैं, कैटायंस का निर्माण करते हैं। नेचुरल है, इन कैटायंस के पास रिक्त कक्षक उपलब्ध होंगे क्योंकि उन्होंने तो अपने इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया तो वैकेंट ऑर्बिटल होंगे। और ये लुईस अम्लों की भांति व्यवहार करते हैं, जैसे ए जी प्लस है, एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करेगा तो एन एच थ्री के एन से इलेक्ट्रॉन युग्म ए जी की तरफ चला जाएगा और इस प्रकार से इसके कोऑर्डिनेशन बॉन्डिंग होगी। और यहाँ पर कॉपर एन एच थ्री के साथ रिएक्शन करेगा तो एन एच थ्री के चार एन एच थ्री और सी यू की जब रिएक्शन होगी तो कॉपर का इस प्रकार से कोऑर्डिनेशन बॉन्डिंग होगी और कॉपर के लिए एन एच थ्री के एन से जो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग है वो डोनेट की जाएगी और कॉपर के पास वैकेंट ऑर्बिटल होगा। इसी प्रकार से जो फोर्थ टाइप है वो है अनसैचुरेटेड कंपाउंड। ऐसे अन-, ऐसे अनसैचुरेटेड कंपाउंड जिनमें डिफरेंट डिफरेंट विद्युत ऋणता वाले परमाणुओं के मध्य डबल बॉन्ड हो इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण कर सकते हैं। आप देखें लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेंगे। जो इलेक्ट्रॉन युग्म को ग्रहण करेंगे वो किसकी भांति व्यवहार करेंगे, लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेंगे। और इस कैटेगरी में आप देखें कार्बन डाइऑक्साइड है, सी ओ टू है, सल्फर डाइऑक्साइड है, एस ओ टू है। अब लुईस अम्ल देखें इस प्रकार से डबल बॉन्ड बना रहा है कार्बन दोनों ऑक्सीजन के साथ, और ये लुईस क्षार है ओ एच, और यहाँ पर जब इनके मध्य रिएक्शन हुई तो इस प्रकार से इनकी ये उदासीनीकरण उत्पाद का निर्माण हुआ। इसी प्रकार से लुईस अम्ल में एस ओ टू भी रिएक्शन करेगा ओ एच से, और ये इस प्रकार से प्रोडक्ट बनेगा। पांचवा जो आपका टाइप है उस पांचवें टाइप में आता है इलेक्ट्रॉन षष्टक वाले तत्व, एलिमेंट्स विद इलेक्ट्रॉन सेक्सटेट। ये वो एलिमेंट हैं जिनके एटम्स के बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन की कितनी संख्या होती है, छह होती है, और एक इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करके क्या हो जाएगा, आठ हो जाएंगे। और ऐसे तत्व भी लुईस अम्ल की श्रेणी में आते हैं। कौन कौन से हैं जो छह इलेक्ट्रॉन रखते हैं बाह्यतम कोश में, सल्फर है, ऑक्सीजन है, इस ग्रुप के एलिमेंट षष्टक वाले एलिमेंट है। देखिए ये लुईस अम्ल की भांति व्यवहार करेगा और ये एस ओ थ्री लुईस क्षार की भांति व्यवहार कर रहा है, क्योंकि इस सल्फर को इस सल्फर के द्वारा इलेक्ट्रॉन युग्म में दिया जा रहा है। इसी प्रकार से ऑक्सीजन और S O three two minus के मध्य रिएक्शन होगी, तो यहाँ पर भी इस प्रकार से रिएक्शन कंप्लीट होगी। अब क्लासिफिकेशन ऑफ बेसिस, आपने लुईस अम्लों का तो क्लासिफिकेशन पढ़ा, अब आप देखें लुईस क्षारों का क्लासिफिकेशन किस प्रकार से किया गया है। जिन पदार्थों के अणु इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान कर सकते हैं वो लुईस क्षार कहलाते हैं। ये तो क्लियर है अकॉर्डिंग टू लुईस, जो इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करेगा वो लुईस क्षार कहलाएगा और जो इलेक्ट्रॉन युग्म ग्रहण करेगा वो लुईस अम्ल कहलाएगा। और इस इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान करने के बिहाफ पर जो लुईस क्षार हैं वो कितने प्रकार के, टू टाइप के। पहला है ऋणायन या एनायंस, इस कैटेगरी में हमने उनको रखा है। ऋणायन अपना एक इलेक्ट्रॉन युग्म किसी लुईस अम्ल को दे सकते हैं और वो लुईस क्षार की भांति व्यवहार करेंगे। इसमें आपके एग्जाम्पल हैं S O three two minus, N O two minus, O H minus, halide और एन एच टू माइनस आदि इसी ग्रुप के एग्जाम्पल हैं। इसी प्रकार से इसका जो लुईस क्षार है उसका दूसरा टाइप है natural molecules with non bonded electron pair. यहाँ पर क्या होगा कि एक अबंधी या हम उसे कहें एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म युक्त जो मॉलिक्यूल है वो किसी लुईस अम्ल को अपना इलेक्ट्रॉन युग्म प्रदान कर सकता है और ऐसे यौगिक लुईस क्षारों की भांति व्यवहार बिहेवियर करेंगे। इसमें आपका आता है एन एच थ्री, ये R N H two, R two N H, R three N और R O H, R O R और एच ओ एच आदि सब इसी ग्रुप के एग्जाम्पल हैं जो इलेक्ट्रॉन युग्म इस प्रकार से प्रदान करते हैं। अब हम लिमिटेशंस के बारे में पढ़ते हैं। क्या लिमिटेशंस हैं? हालांकि यह सिद्धांत बी एफ थ्री के अम्लीय व्यवहार और अन्य अम्लों क्षारों की व्याख्या सफलतापूर्वक कर सकता है, लेकिन कई बातों का स्पष्टीकरण इस प्रिंसिपल के आधार पर नहीं हो सकता, जिसमें पहला है H C L, H two S O four और एच एन ओ थ्री आदि के प्रोटॉन तो अम्ल हैं लेकिन इनके गुण नहीं हैं, जबकि मूल रूप से ये सब अम्ल ही हैं। ठीक है, पहली तो ये लिमिटेशन है। दूसरी है इस कॉन्सेप्ट के बिहेवियर पर, इस कॉन्सेप्ट के बेस पर एसिड और बेस की जो कई रिएक्शंस हैं, जैसे एस्टरीकरण है, जल अपघटन है, विद्युत अपघटन है, की जो एक्सप्लेनेशन है वो पॉसिबल नहीं है। थर्ड है अम्ल क्षार की जो उदासीनीकरण अभिक्रियाएं बहुत तीव्र गति से होती हैं, जबकि इस कॉन्सेप्ट के अनुसार एक कोवेलेंट, एक कोऑर्डिनेशन बॉन्ड का बनना उदासीनीकरण की मंद गति से संपन्न है।
होता है। फोर्थ है, इस कॉन्सेप्ट के अनुसार अम्लों व क्षारों की सामर्थ्य की व्याख्या भी नहीं की जा सकती। तो ये सारी लिमिटेशंस थी लुईस कॉन्सेप्ट की। आज हमने जो डिस्कस किया उसमें सबसे पहले हमने डिस्कस किया टाइप्स ऑफ सॉल्वेंट, और सॉल्वेंट के चारों टाइप्स पर हमने डिफरेंट रिएक्शंस के माध्यम से डिस्कस किया। उसके बाद लुईस कॉन्सेप्ट, और लुईस कॉन्सेप्ट में लुईस अम्ल और लुईस क्षारों का वर्गीकरण पढ़ा, देन पढ़ी उसकी लिमिटेशंस, और आज ये आपका चैप्टर भी संपन्न हो गया है। Thank you.